क्या आप भी credit card से बैंक अकाउंट में फ्री में पैसा transfer करना चाहते हैं, चाहे आपके पास में कोई सा भी credit card क्यों ना हो? आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो को स्किप कर देंगे, आपको जो इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिलने वाली है आप पूरी तरह से मिस कर देंगे। अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की जेन्युइन इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लेकर के आते रहें, कृपया करके आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जो कि अपने बैंक अकाउंट में credit card से पैसा transfer करना चाहते थे। उसके लिए उन्होंने कई यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी, जो यूट्यूबर्स बता रहे हैं कि आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कीजिएगा, कुछ यूट्यूबर्स बता रहे हैं आप फलाना एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा और फिर आप उसमें पैसा ऐड कीजिएगा, दो से तीन दिन का वेट कीजिएगा, आपका पैसा आपके अकाउंट में transfer हो जाएगा। कुछ यूट्यूबर कुछ बता रहे हैं, कुछ यूट्यूबर कुछ बता रहे हैं। तो मैंने सोचा कि यार पूरे तरीके से लोगों को एक स्कैम में फंसाया जा रहा है, तो आपको क्यों ना एक ऑथेंटिकेट और एकदम जेन्युइन तरीका बताया जाए। देखिए, अगर आपके पास में पैसा है तो देखिए आपको कोई ज़रूरत ही नहीं होगी कि आप बैंक अकाउंट में transfer करें। बैंक अकाउंट में transfer आप जब भी करते हैं जब आपके पास में कोई पैसा वगैरह नहीं होता है, और यहाँ से आपको अच्छा मतलब बीस तीस दिन का टाइम भी मिल जाता है पेमेंट का वापस करने का। तो ये सबसे अच्छा तरीका है। लेकिन अगर इसी तरीके का कोई व्यक्ति मिसयूज करने लगे, गलत यूज़ करने लगे, तो वो एक ट्रैप में पड़ जाता है और उस ट्रैप से उस व्यक्ति का निकलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अगर आप एक credit card यूज़र हैं, आपसे मैं तो यही कहूँगा कि credit card का आप जितना कम से कम यूज़ करें उतना बेहतर है। अगर आप की इनकम मतलब है अच्छी खासी तो आप यूज़ करें, अपनी इनकम में से दस प्रतिशत ही आप credit card का यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर है, उससे आपको कभी फ्यूचर में दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। अब देखिए, पैसा transfer करने के लिए आपके पास में क्या ऑप्शन है। आपके पास में पहला ऑप्शन ये हो जाता है कि आपको paytm बिजनेस अकाउंट एक क्रिएट करना होगा, या फिर आपके किसी यार दोस्त का हो, किसी का हो, तो आप उस पर transfer कर सकते हैं पैसा। लेकिन उसमें भी क्या है, किसी में transfer free में हो जाता है और किसी में 2.5% चार्ज लगता है प्लस जीएसटी लगता है। ठीक, दूसरा तरीका आप लोगों को पता होगा, बताते हैं लोग कि आप रेंट पेमेंट transfer कर सकते हैं। लेकिन रेंट पेमेंट transfer करने में भी एक समस्या है। आपको पता है कि भाई आजकल इनकम टैक्स वगैरह भी काफ़ी मतलब वो हो रहा है, तो वो आपकी इनकम में ऐड होता है, तो वो चीज़ भी ठीक नहीं लगी मुझे। फिर लास्ट जो तरीका है मुझे वो ठीक लगा, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप paytm यूज़ करते हैं तो देखिए आपको paytm वॉलेट में पैसा transfer करना होगा। एग्जाम्पल के लिए हम तीन हज़ार रुपये transfer करें paytm वॉलेट में तो लगभग सत्तर अस्सी रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज लग जाता है, ठीक। तो वो ज़्यादा बेटर लगा मुझे। ना ही कोई फालतू में ड्रामाबाजी है, ना ही कोई आपके साथ में फ्रॉड होगा, ना ही कोई स्कैम होगा। सीधा आप paytm वॉलेट में पैसा transfer कर दीजिए और transfer करने के बाद में अपने बैंक अकाउंट में ले लीजिएगा उसको, वो ज़्यादा बेटर है। लेकिन अगर आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करना चाहते हैं तो देखिए काफ़ी एप्लीकेशंस ऐसी हैं जो देती हैं तरीका ये, लेकिन आपके साथ में फ्रॉड हो सकता है, आपके साथ में स्कैम हो सकता है, वो एप्लीकेशन आपका पैसा लेकर के भाग सकती हैं। देखिए फ्री में बैंक अकाउंट में transfer करना आज की डेट में पॉसिबल नहीं है। जो भी इस प्रकार की वीडियोस बना करके आपको बता रहे हैं, मुझे नहीं लगता वो ठीक कर रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं। अगर आप भी फ्री में credit card से बैंक अकाउंट में पैसा transfer करना चाहते हैं तो गाइज फ्री में तो कोई तरीका मुझे नहीं मिल पाया, लेकिन मैंने आपको ये ज़रूर बता दिया कि आप कम से कम अमाउंट में transfer कर सकते हैं। आप रेंट पेमेंट भी, भी करते हैं ना, तो उसमें क्या होता है, credit card कुछ है जो बैंक्स हैं उन पर चार्ज लेते हैं वो वन परसेंट के आसपास, और फिर जो गेटवे है वो भी आप लोगों से चार्ज ले लेता है जिसके थ्रू आप कर रहे हैं, जैसे paytm हो गया, आपका phonepe हो गया, तो ये भी काफ़ी चार्जेस ले सकते हैं। तो इसीलिए paytm वॉलेट सबसे बेस्ट और बेटर तरीका लगा मुझे। तो आशा करते हैं वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है, आप इस वीडियो को लाइक करके जा सकते हैं। हेल्पफुल नहीं रही है वीडियो को आप डिसलाइक करके जा सकते हैं। कोई सुझाव देना चाहते हैं कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं।